17 मार्च 2022 सुवे 9 बजे एक बार आप फिर से डेरेक्ट जुट चुके हैं स्री माता वैशनु देवी के पवित्र भावन से विसंदाव लॉक्स के दोरा आज की इस वीडियो के माद्यम से मैं आपको नए ताजे नजारे ताजे दर्शन ताजी अपडेट आज के मौसम के नए ताजे हालात कि इतनी भीड़ है माता राणी के भावन पर इसकी कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के माद्यम से देने वाला हूँ नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विशन शागत है आप सभी का विसंदाव लॉक्स पर तो दोस्तों मैं एक बार फिर से आपको मिलाने वाला हूँ अपने दोस्तों से उत्तर परदेश से आये हैं माता राणी के दर्शनों के लिए जय माता दे कौन-कौन लोग पहली बार दर्शन करने आये हैं अच्छा अच्छ आप आप इससे पहले भी दर्शन करके आप दूसरी बार कैसा लगा माता रानी के बाउन पर बहुत बढ़ियां लगा चलो जे करा सेरा वालिदा बोल साचे दबार की जय चलिए सुबह के नौ बजने और हम तो फिर से तैयार होके चल दिया है माता रानी के कि अमर्नासर मिरसाथ आमर्नासर कैसा लग रहा है माता रानी के बाउन पर कोशची करते हैं यहां पर है चलते हैं माता रानी के बहुन पर तीन नमर गेट के पास मैं उससे पहले दोस्तों यह सारवजनिक शूचना जरूर पढ़ डिजिए का वीडियो को पौउज करके क्य इसके बारे में पूरी जानकारी इसमें दी गई है आप लोग इसको एक बार जरूर पढ़ दीजिएगा मा वैशनो देवी जी की पवित्र गुफा में जाते समय शौट से आफे नेकर पहने वे यात्रियों को दर्शन करने की अनुमती नहीं दी जाती है अगर आप मा वैशन दालों की बेड देखने को मिल रही है बहुत सारे शौट दालों माता वैशनो देवी जी की यात्रा पर आकर दर्शन करने से पहले इसनान जरूर कर रहे तो दोस्तों एक वार फिर से आप स्री माता वैशनों देवी जी के पवित्र भावन के नए ताजे नजार्य के माता रानी आप सब लोगों के मनोकामनाई पूर्ण करें, आप सब लोगों के घर परिवारों के मनोकामनाई पूर्ण करें, आप सब लोगों को हमेशा हमेशा खुश रखें, जै माता दी जै मातादी तो दोस्तो करके आचुकाओं मातारानी के दर्शन एक बार फिर से आप लोगोंने अभी कर ली होंगे डिजिटली मातम से घर बैठे बैठे तो आज थोड़ा सा ज्याता भीड थी शड़े 11 बच चुके है अभी हम लोग ने 9 बजे हम मातारानी के भावन पर लग ताजे दर्शन आज 17 मार्च और मातारानी का भावन देख सकते हैं किस तरह से 11 बजे का टाइम है और मातारानी का भावन किस तरह से चमका हुआ है देख सकते हैं आज कल के मुकाबले काफी भीड है मातारानी के भावन पर दर्शन करने वाले लोगों की और रोबे मैं भी देखने को मिल रही है मैं आपको दिखाने के कोशिद करता हूँ देख सकते हैं वहाँ पर रोब्बे में भी काफी भीड है आज सुबह से लगवग इतनी भीड बनी हुई है अब देरे देरे मातारानी के भावन पर भीड बढ़ने लग गई है होली के छुट्टी के वज़े से भी यात्रियों के शंक्यामा आजकल इजाफा हुआ है अगर आप लोग मातारानी की यात्रा करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा समय चल रहा है बड़े अच्छे से मातारानी के दर्शन आजकल हो पा रहे हैं और उतनी ज्यादा बीड भी नहीं है इतनी बीड बड़े आराम से यहां पर मैनेज हो सकती है बात करें मातराणी के भावन पर यात्रा ट्रेक पर मिलने वाली अन्य शुविदाओं की गोड़ा पिट्टू पाडल की बैटरी कार रोबे कंबल स्टोर सारी चीज़ें पूर्ण रूप से मिल पारी हैं कहीं पर कोई प्रावलम नहीं कि आपको यहां पर इतनी लंबी लंबी लाइन में ना लगना पड़े जय माता दी तो करके आ चुके हैं मातराणी के दर्शन और एक बार फिर से यात्रा शुरू है अपनी 11 नंबर की ट्रॉली से बहरो बाबा के लिए बात कर रहे हैं कोविड गाइड लाइन की तो कोई काइड लाइन में अभी कोई बदलाव नहीं किया गया है जो लोग दोनों वैक्षीन लगाकर आ रहे हैं सेटिपिकट शाथ में लेकर आ रहे हैं उनको कोविड टेस्ट करवाने की आवस्ता नहीं पढ़ रही है जो लोग अभी तक जिन लोग उन्हें कोविड वैक्षीन के शात्मा होनी चाहिए और कुछ लोग कॉमेंट कर रहे थे सर मातारानी के भावन पर कोविड टेस्ट कहां पर चेक होता है तो कोविड टेस्ट की रिपोर्ट जो है बाणगंगा दर्शनी गेट में चेक हो सकती है आला कि आज कल मैं चेक नहीं हो रही है लेकिन किसी भी टैम रेंडमली भी चेक हो सकती है आप लोग अपने रिपोर्ट या फिर वेक्शनेशन स्ट्रेटिपिकर शाथ में लेकर जरूर आएं मौसम की बात करें तो काफी दूप है आजकल बहुत ज्यादा अगर दिन में आपकी यात्रा दिन-दिन की हो रही है तो आपको बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा भी लेकिन अभी अगर आप रोब्बे के लिए लाइन में लगते हैं तो लगबक पौना गंटा तो लगी जा रहा है एक गंटे के आजपास तो ज्यादा भीड़ नहीं है अभी इसी वज़ेशे सारे लोग वहरवबाबा की यात्रा भी लुप्य से करते हैं कि अब लोगों से बात करते करते अब हम सीधे पहुच चुके हैं भीरवबाबा की खुबचूरत व्यूपाइंट पर अभी देख सकते हैं किस तरह का नजारा खुबचूरत भी पाइट पर बना हुआ है कि इतने दूर पीर पढ़ी के पाहड़ीओं पर बर्प अभी भी बनी हुई है और स्रुधालू किस तरह से फोटो सेल्पी लेकर यहां पर आनंद ले रहे हैं दर्शन करने के बाद और यहां पर देखा होगा आपने बहुत ज्यादा भीर नहीं लगी हुई है व्यूपाइंट में क्योंकि काफी तेज दूप लग दिये सड़े एक बार बार बजे का टाइम है बहुत तेज दूप लग दिये आजकल इसलिए ज्यादातर सरुधालू छाया में बैठे वह हैं जिन लोगों को फोटो क्लिक करनी है केवल वही लोग व्यूपाइंट पर हैं एक बार फिर से दीदार कर लिजिए मातारानी के पवित कात counterparts होती है अब कीजिए बईरोबाबाजी के दर्शन रोस्तो इसलिए बीट आज देखने को मिल यहीं लाइन लगी मिलती है यहां पर बहुत जल्दी जल्दी हो जाते हैं लेकिन याद्रियों के संख्ञा काफी है और दर्शन करने के लिए बहुत सारह बढक्रिया करने के लिए आते हैं तो अब आप किजिए विभूति के दर्शन तो दोस्तों हमने कर लिए हैं बहरो बाबाजी के दर्शन इसे के साथ हमारी यात्रा राप जाए वो चुकी है तो सर कैसे होई दर्शल बहुत बढ़िया लुगं के दर्शं कैसे हूए बढ़िया हुए ना मातरानी के दर्शल फीर है थोड़ा सा और जिनों हाँ जी तो दोस्तों आज की यात्रा यहीं पर संपन्न होती है मिलेंगे और नई ताजी अपडेट वीडियो के साथ तक के लिए जैहन जै भारत जै माता दी मुश्किल है ये जीवन दिन पिर मैं तो समाल ले हाँ तू शेरवाली हाँ पहाडवाली हाँ तू मेहरवाली हाँ पहाडवाली